सल्मान खान का सबसे विवादित शो बिग बोस 14 टीवी के उन शोज में से एक है जिने देखने के लिए फैंस बेस अपरेस इंतजार करते हैं शो के हर एपिसोड में आने वाले जबर्दस ट्विस्ट और टर्न्स के तड़के को देखना फैंस बहुत पसंद करते हैं और एक घंटे के एपिसोड पे होने वाला हाई वॉल्टेज ट्रामा फैंस को काफी लुबाता है लेकिन इस बार बिग बोस 14 के फैंस को इतनी देर का मजा नहीं मिलने वाला ताजा मिल रही जानकारी के अरुसार बिग बोस 14 के एपिसोड का समय कम कर दिया जाएगा किछ रिपोट्स की मानी तो बिग बोस 14 के मेकर्स ने समय को कम करने का मन बना लिया है खबरों की मानी तो बिग बोस सीजन 14 चार ओक्टोबर से राच साड़ी 10 बजे ओन एर होगा इस बार सीजन के एक एपिसोड के लंबाई केवल आदा घंटा ही होगी यानि इस बार एक घंटे तक फैंस बिग बोस के ड्रामे को नहीं देख पाएंगे कयास लगाए जा रहे हैं कि बिग बोस 14 का टाइम घटाने के पीछे की वज़ा कोरोना वाइरस है बिग बोस 14 के घर में शुशल डिस्टंसिंग और कोरोना की सभी गाइरलाइन्स का पूरा खयाल रखा जाएगा ऐसे में घर के भीते रहने वाले सभी सितारों को ज्यादा से जादा समय एक दूसरे से दूरी बरा कर रखनी होगी वहीं बॉलिवुड में हो रहे हंगामे को भी बिग बोस 14 का ताइम घटाने की वज़ा माना जा रहा है बीते राई महीने से शिशान सिंग राजपूत के केस को लेकर रजनता काफी कंभीर है लोगे सभी बॉलिवुड के कैसे तारों पर निशाना साथ रहे हैं ऐसे में हो सकता है कि इस हंगामे का असर विग बोस पर साव दिखे कुछ सवे पहले ही ये भी दावा किया गया था कि सल्मान खान इशो को होस्ट करने के लिए 450 करूट रुपे चार्ज करने वाले हैं माना जा रहा है कि मेकर्स बीते कुछ समय से संगीता खोष जैसे सितारों को इसके लिए अप्रोच कर चुकी है अगर आपको इन्यूस पसंद आई तो से लाइक को शेयर करें साथ ही अपनी व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं डेली ट्रेंडिंग न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लिटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए